Welcome student, UP police की आपकी तैयारी बहुत अच्छी चल रही होगी। आपका एग्जाम 18 फरवरी को हो, यह आपको पता है। और आपका सिलेबस सामान्य विज्ञान में क्या है ये आपके सामने मैंने दे रखा है। सामान्य विज्ञान है और सामान्य विज्ञान को मैंने कंप्लीट करवा दिया है। भारत का इतिहास है और भारत का इतिहास मैंने कंप्लीट करवा दिया है, ठीक है। आज चैप्टर में हम ख़त्म करेंगे भारतीय संविधान। सब भारतीय संविधान पूरा कंप्लीट करेंगे, तो पूरी वीडियो आपको देखना है। इसमें जितने भी सिलेबस दिए गए हैं सभी को एक एक टॉपिक मैं करके कंप्लीट करवा दूंगा, लेकिन आपको क्या करना है, पूरी वीडियो देखना है, अपने मित्र तक शेयर जरूर करना है। संविधान में जितने भी टॉपिक पूछे जा रहे हैं हम सभी को एक एक करके कवर करेंगे। पहले हम कवर करेंगे भारतीय संविधान का इतिहास, भारत के संविधान का इतिहास। पहला प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको देना है। निम्नलिखित में से किस अधिनियम द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने की शक्ति प्रदान की गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय परिषद अधिनियम 1861, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है दोस्त, वही प्रश्न उठाया गया है जो पेपर में पूछे गए हैं, इसलिए बिल्कुल भी आपको गलती नहीं करना है। मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। मिंटो मार्ले सुधार का उद्देश्य क्या था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पृथक निर्वाचन प्रणाली, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, मुसलमानों के लिए अतिरिक्त निर्वाचक मंडल प्रारंभ में किसके द्वारा लाया गया था? आपको इसका करेक्ट आंसर बताना है। तो ये भी हो जाएगा मार्ले मिंटो सुधार 1909, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, मार्ले मिंटो सुधार बिल किस वर्ष में पारित किया गया? दोस्त ये प्रश्न मैं इसलिए लेकर आ रहा हूँ बार बार क्योंकि ये मार्ले मिंटो कई बार पूछा गया, तो यह 1909 में पारित किया गया, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का संविधान लागू होने तक स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया? ठीक है, स्वतंत्रता के पश्चात इसका शासन किसके अंतर्गत चलाया गया, इसका आंसर आपको बताना है क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1935 के भारत सरकार अधिनियम के अनुसार, जो कि ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय को वर्ष 1947 में सार्वभौम सत्ता सौंपने की योजना निम्न में से कि, किस नाम से जानी जाती है? आपको ये बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा माउंटबेटन योजना, जो कि ऑप्शन आपके सामने बी में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, भीमराव अंबेडकर और महात्मा गांधी के मध्य सन 1932 में हस्ताक्षर पूना समझौते में क्या प्रावधान था? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है कि क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा निम्न वर्ग के लिए आरक्षण सहित संयुक्त, जो कि ऑप्शन आपके सामने डी में दिया गया है, डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगले प्रश्न की तरफ, रेगुलेटिंग एक्ट पारित कब किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये 1773 में। अगला प्रश्न है, महारानी विक्टोरिया को भारत का साम्राज्ञी नियुक्त किया गया, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अट्ठारह सौ अट्ठावन, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार में प्रावधानों का क्या सार था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रांतों में दोहरा शासन, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। निम्न में से किस अधिनियम ने केंद्र में द्वैध शासन प्रणाली को स्थापित किया? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है क्या होगा, हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए भारत शासन अधिनियम 1935। भारत में सचिव का पद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत सरकार अधिनियम अट्ठारह सौ अट्ठावन, जो कि डी में दिया गया है। अब हम देखेंगे संविधान सभा से संबंधित प्रश्न जो जो पेपर में छपे हैं। कैबिनेट मिशन योजना के अनुसार संविधान सभा में कुल कितने सदस्य थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन सौ नवासी, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न, सन 1936 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा संविधान सभा की गठन की मांग कहां पर हुए अधिवेशन में रखी गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा फैजपुर अधिवेशन, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। दोस्त अगर इसमें आपको मेहनत दिख रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और अपने मित्र तक शेयर जरूर कर दें। प्रस्तावित मूल संविधान में कुल सदस्यों का विभाजन किस प्रकार होना निश्चित हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ब्रिटिश प्रांतों के दो सौ बावन प्रतिनिधि, देसी रियासत के तिरानवे प्रतिनिधि और मुख्य कमिश्नरी क्षेत्र के चार प्रतिनिधि। तो उपयुक्त सभी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। भारत का संविधान कब लागू हुआ? तो भारत का संविधान 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, पुनर्गठन के फलस्वरूप वर्ष 1947 में संविधान सभा के सदस्यों की संख्या कितनी रह गई? इसका आंसर आपको बताना है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, दो सौ निन्यानवे ही रह गई थी। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो संविधान सभा में महिला सदस्यों की संख्या थी पंद्रह, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान सभा के अस्थायी अध्यक्ष कौन थे? अस्थायी अध्यक्ष तो अस्थायी अध्यक्ष थे सच्चिदानंद सिन्हा, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। और अस्थायी अध्यक्ष की बात करें तो अस्थायी अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, ये भी आपको याद रखना है। भारतीय संविधान सभा ने भारतीय राष्ट्रीय ध्वज की रूपरेखा अंगीकार किया तो 22 जुलाई 1947 को, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान निर्मात्री सभा में झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? झंडा समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जे बी कृपलानी, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारतीय संविधान सभा की प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे? आपको बताना है प्रारूप समिति के अध्यक्ष कौन थे। गलती नहीं करना है। प्रारूप समिति के अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का संविधान सभा में निर्वाचन हुआ था तो यह हुआ था पश्चिम बंगाल से, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। विधानसभा का पहला सत्र हुआ था, विधानसभा का पहला सत्र हुआ 9 दिसंबर 1946, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन कहाँ हुआ था? तो संविधान सभा का प्रथम अधिवेशन दिल्ली में हुआ था, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। संविधान सभा के संवैधानिक सलाहकार कौन थे? तो संवैधानिक सलाहकार थे, आपको बताना इसमें कौन सा सही हो जाएगा, तो बेनेगल नरसिंह राव, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। कहीं कहीं पर बी एन राव भी दिया जाता है, ये आपको याद रखना है। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां थीं? तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। वर्तमान में कितनी अनुसूची हैं अगर आपसे पूछा जाए तो वर्तमान में बारह अनुसूचियां हैं। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, संविधान सभा के कितने उपस्थित सदस्यों ने संविधान पर हस्ताक्षर किया? इसका आंसर आपको बताना है कि क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दो सौ चौरासी, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, संविधान सभा में किस प्रांत का प्रतिनिधि सबसे अधिक था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संयुक्त प्रांत, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान सभा में किस देशी रियासत ने प्रतिनिधि, किस देशी रियासत के प्रतिनिधि ने भाग नहीं लिया था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा हैदराबाद, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। संविधान सभा का चुनाव निम्न में से किस आधार पर हुआ? आपको बताना है इसका आंसर, तो वर्गीय मताधिकार के आधार पर, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, मुस्लिम लीग ने किस कारण संविधान सभा का बहिष्कार किया? इसका आंसर आपको बताना है। तो मुस्लिम लीग संविधान सभा का अध्यक्ष किसी मुस्लिम को बनाना चाहते थे, ये गलत था। मुस्लिम लीग को संविधान सभा में उचित प्रतिनिधित्व नहीं मिला, ये भी गलत है। मुस्लिम लीग मुस्लिमों के लिए एक अलग संविधान सभा चाहता था, यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। भारतीय संविधान सभा की संघीय शक्ति समिति के अध्यक्ष कौन थे? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। भारतीय संविधान को अपनाया गया, इसका आंसर बताना है तो संविधान सभा द्वारा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। तो संविधान सभा से संबंधित जितने इंपॉर्टेंट प्रश्न थे मैंने हल कर लिया। अब हम देखेंगे प्रस्तावना से संबंधित प्रश्न जो पेपर में छपे हैं। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के सिलसिले में निम्नलिखित में से कौन सा क्रम सही है? आपको इसका आंसर बताना है। ध्यान से आप देखेंगे तो इसका होगा सार्वभौम सत्ता संपन्न समाजवादी धर्मनिरपेक्ष जनवादी गणतंत्र, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम 1976 द्वारा प्रस्तावना में किस शब्द को नहीं जोड़ा गया है? आपको बताना है। तो धर्मनिरपेक्ष, समाजवादी, एकता और अखंडता जोड़ा गया है, गुट निरपेक्ष नहीं जोड़ा गया, तो, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान ने किस प्रकार के लोकतंत्र को अपनाया है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लोकतांत्रिक गणतंत्र, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना के अनुसार भारत के शासन की सर्वोच्च सत्ता किसमें निहित है? तो सर्वोच्च सत्ता जो निहित है वो जनता में निहित है, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, संविधान की प्रस्तावना में प्रयुक्त शब्द सेक्युलर का अर्थ है। तो आपको बताना सेक्युलर क्या क्या अर्थ है। तो सेक्युलर का मतलब होता है सभी धर्मों की अस्वीकृति, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारतीय संविधान में समवर्ती सूची किसके संविधान से ली गई है? तो सम, समवर्ती सूची ली गई है ऑस्ट्रेलिया के संविधान से, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का प्रभाव नहीं झलकता है? दोस्त इस पे अगर आपको मेहनत देख दिख रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। इसमें वही प्रश्न दोस्त पूछे गए हैं जो जो पेपर में छपे हैं और पेपर में छपेंगे, तो प्लीज़ क्लास को इग्नोर बिल्कुल नहीं करना है। तो बताना है भारतीय संविधान की प्रस्तावना पर किस क्रांति का अभाव नहीं झलकता है? तो अमेरिका क्रांति और बोल्शेविक क्रांति, फ्रांसीसी क्रांति तीनों झलकता है, लेकिन चीन का नहीं झलकता है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा।
गणतंत्र होता है, गणतंत्र किसे कहते हैं? तो गणतंत्र होता है राज्य जहां पर अध्यक्ष वंशानुगत रूप से ना हो, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारत एक धर्मनिरपेक्ष राज्य है, इसका मतलब है कि भारतीय राज्य क्या धर्म विरोधी नागरिकों का समर्थन करता है, गलत है। बहुसंख्यक समुदाय के धर्म, ये भी गलत है। अल्पसंख्यक समुदाय, ये भी गलत है। किसी निश्चित धर्म का समर्थन नहीं करता है, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान की प्रस्तावना सभी भारतीय नागरिकों के निम्न में से कौन सा एक उपलब्ध कराने के लिए वायदा नहीं करती है? तो सामाजिक न्याय वादा है, राजनीतिक न्याय भी है, विचार की स्वतंत्रता है, लेकिन पूजा की समानता नहीं है, तो डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस वर्ष भारत का प्रभुत्व संपन्न प्रजातांत्रिक गणराज्य बना? इसको आंसर, इसका आंसर आपको बताना है। तो 26 जनवरी 1950 को लागू हुआ था, तो बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने, क्योंकि संविधान जो लागू हुआ था वो 26 जनवरी उन्नीस सौ पचास को, इसीलिए इसका करेक्ट आंसर 1950 सही होगा। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस तिथि को भारतीय संविधान लागू किया गया? तो 26 जनवरी 1950, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। संविधान निर्माताओं ने किस पर विशेष ध्यान दिया, आपको बताना है। तो सबसे ज़्यादा जो ध्यान दिया गया वो प्रस्तावना पर ध्यान दिया गया, जो कि सी में दिया गया है। धर्मनिरपेक्ष का अर्थ आपको बताना है। धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है, तो धर्मनिरपेक्षता का मतलब है राज्य सरकार द्वारा किसी धर्म को स्वीकार नहीं करना, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। अब हम पढ़ेंगे संविधान के स्रोत से संबंधित प्रश्न जो पेपर में छपे हैं। कानून के समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिए गए हैं? तो कानून के समान संरक्षण वाक्य अमेरिका से लिए गए हैं, तो ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों की संकल्पना कहाँ से अंगीकार की गई है? आपको बताना है नीति निदेशक सिद्धांत, तो इसका करेक्ट आंसर जो होगा वो होगा आयरलैंड, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? यहाँ पे क्या कहा गया है कि राज्यसभा के सदस्यों का नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आयरलैंड, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान के किस देश से लिया गया है? तो यह लिया गया है USA, Union State of America, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? इसका आंसर आपको बता, इसका आंसर आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कनाडा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार। तो मौलिक कर्तव्य जो लिया गया है वो लिया गया रूस के संविधान से, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट प्रश्न है, विधि के समक्ष समता, विधि के समक्ष समता लिया गया है, इसका आंसर आपको बता, इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, इंग्लैंड के संविधान से। अगला प्रश्न आपके सामने, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची, तो समवर्ती सूची लिया गया है ऑस्ट्रेलिया से, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारत में कलेक्टर का पद औपनिवेशिक शासन ने उधार लिया था, तो किससे लिया था आपको बताना है, तो इंग्लैंड से, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत कौन सा है? तो सबसे बड़ा एकांकी स्रोत जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। भारत की संसदीय प्रणाली, भारत की संसदीय प्रणाली प्रभावित है, आपको बताना है, तो ये है इंग्लैंड से, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश के अनुसरण किया गया है? तो मौलिक अधिकार लिया गया अमेरिका से, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किसकी प्रेरणा पर आधारित है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कनाडा, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। भारतीय संविधान में उल्लिखित उल्लिखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की संकल्पना किसमें, किससे प्रेरित है? आपको बताना है किससे प्रेरित है, तो यह हो जाएगा फ्रांस के संविधान से, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां निम्नलिखित में से किस देश की देन है? आपको इसका आंसर बताना है कि क्या होगा, तो यह हो जाएगा जर्मनी के बीमर संविधान से, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिया गया है? तो ये लिया गया है संयुक्त राज्य अमेरिका से, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश से लिया गया है? तो संशोधन प्रक्रिया दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है, तो इसका correct answer option number C सही हो जाएगा। तो आशा करता हूँ ये भी पॉइंट आपके समझ में आ गया होगा। अब हम लोग देखेंगे संविधान की अनुसूची से संबंधित प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने, संविधान की किस अनुसूची में प्रत्येक राज्यों तथा संघ राज्य क्षेत्रों के लिए राज्यसभा में राज राज्यसभा में स्थानों के आवंटन की सूची है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चतुर्थ अनुसूची, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, दल बदल के आधार पर निर्वाचित सदस्यों की अयोग्यता संबंधी विवरण संविधान के किस अनुसूची में दिया गया है? तो दल बदल जो है वो दसवीं अनुसूची में है, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूची हैं? तो वर्तमान में भारतीय संविधान में बारह अनुसूची हैं और जब संविधान बना था तो उस वक्त तब था आठ अनुसूची। तो इसका correct answer option number B सही हो जाएगा। किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पहला संशोधन हुआ था, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। संविधान के छठी अनुसूची इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती है, इसका आंसर आपको बताना है। तो आपको पता होगा कि मेघालय, त्रिपुरा, असम तीनों में लागू होता है, लेकिन मणिपुर में नहीं, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के संविधान के किस अनुसूची में विभिन्न राज्यों के अनुसूचित क्षेत्रों के प्रशासन और नियंत्रण के लिए विशेष उपबंध है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा पांचवी अनुसूची, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? आपको इसका आंसर बताना है। तो यह हो जाएगा ग्यारहवीं अनुसूची, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान के द्वितीय अनुसूची का संबंध किससे है? तो संविधान के द्वितीय सूची का संबंध जो है वो महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन से है, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। और तीसरा अनुसूची का संबंध शपथ ग्रहण से है। भारतीय संविधान की तीसरी अनुसूची का संबंध यहाँ आ गया, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा महत्वपूर्ण पदाधिकारियों के वेतन जो है ये दूसरे से है, और शपथ तथा प्रतिज्ञान को कौन सा है, तीसरा है, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, भारतीय संविधान में 22 भाषाओं को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया, इन राजभाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है? तो यह हो जाएगा आठवीं अनुसूची, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची आपको बताना है, तो संविधान की ग्यारहवीं अनुसूची पंचायती राज से संबंधित है, तो सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, आपको बताना किस राज्य के आरक्षण विधेयक को नौवीं अनुसूची में सम्मिलित किया गया है। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तमिलनाडु, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। तो ये इंपॉर्टेंट अनुसूची से संबंधित प्रश्न थे जो पेपर में छपे थे और भविष्य में छपने की संभावनाएँ अधिक हैं। तो अब हम देखेंगे संघ और राज्य क्षेत्र से संबंधित प्रश्न जो पेपर में छपे हैं और छप छप सकते हैं। पहला प्रश्न है, 500 से अधिक राजवाड़ों देसी रियासतों के भारत में विलय के लिए कौन उत्तरदायी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है।
मूल संविधान में राज्यों को कितने वर्गों में रखा गया था? इसका करेक्ट आंसर बताना, तो ये हो जाएगा चार, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। पुडुचेरी को किस वर्ष भारतीय संघ में सम्मिलित किया गया था? इसका आंसर आपको बताना। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बासठ, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। किस वर्ष गोवा सहित अन्य पुर्तगाली बस्तियों को भारतीय संघ का राज्य क्षेत्र बनाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी उन्नीस सौ इकसठ में। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, किस संवैधानिक संशोधन के अंतर्गत सिक्किम को भारत का एक सह राज्य बनाया गया? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी पैंतीसवां संशोधन, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट प्रश्न है, भाषा के आधार पर राज्यों का पुनर्गठन किस वर्ष किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ छप्पन में, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भाषाई आधार पर भारत में पहला राज्य कौन बनाया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, राज्य पुनर्गठन आयोग का राज्य पुनर्गठन आयोग का गठन किस वर्ष किया गया? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ तिरपन में। अगला प्रश्न है, नए राज्य की गठन अथवा सीमा में परिवर्तन करने का अधिकार किसको है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संसद को, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, 1956 में राज्यों का पुनर्गठन करने से आपको बताना है कि कितने कितने राज्य थे, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौदह राज्य और छः संघ राज्य क्षेत्र बने थे, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, अन्य रजवाड़ों के भारत में विलय के बाद भी किन तीन राज्यों में भारत में शामिल होना विलंबित किया? तो आपको बताना है, तो हैदराबाद इसका हो जाएगा, जूनागढ़ जम्मू कश्मीर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अब हम देखेंगे संविधान के अनुच्छेद से संबंधित प्रश्न। इसमें जितने भी इंपॉर्टेंट प्रश्न पेपर में छपे हैं हम उन सभी को देखेंगे। पहला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भाषण एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार की गारंटी दी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 19, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में प्रेस की स्वतंत्रता दी गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 19 फर्स्ट में, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 24, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में अल्पसंख्यकों के हितों के संरक्षण की व्यवस्था है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 29, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, कौन से अनुच्छेद के अंतर्गत भारत का सर्वोच्च न्यायालय नागरिकों को मौलिक अधिकारों की रक्षा कराता है? आपको बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 32, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। इसका करेक्ट आंसर उन्नीस सौ, सॉरी दोस्त, इसका करेक्ट आंसर अनुच्छेद 32 हो जाएगा। भारत के महान्यायाधि न्यायवादी की नियुक्ति से संबंधित अनुच्छेद कौन सा है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद छिहत्तर, जो कि ऑप्शन आपके सामने बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत लोकसभा को भंग कर सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद पचासी, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संसद की संयुक्त बैठक का प्रावधान किया गया है? आपको बताना है इसका आंसर क्या होगा। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 108, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद द्वारा संघ और राज्यों के लिए लोक सेवा आयोग का प्रावधान किया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए 315। नेक्स्ट प्रश्न है, नीति निदेशक सिद्धांतों को निम्नलिखित अनुच्छेदों में से कौन सा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा के संवर्धन से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद इक्यावन, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में राज्य के नीति निदेशक के तत्वों का उल्लेख है? तो हो जाएगा अनुच्छेद 36 से इक्यावन, जो कि सी में दिया गया है। भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो अनुच्छेद उनतालीस, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, बयालीसवें संविधान संशोधन बयालीसवें संविधान द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद इक्यावन के ये में, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत भारत के राष्ट्रपति पर महाभियोग चलाया जा सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद इकसठ, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद में उपराष्ट्रपति पद का प्रावधान किया गया है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद तिरसठ, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत मंत्रीगण सामूहिक रूप से लोकसभा के प्रति उत्तरदायी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 75, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में निर्वाचन आयोग के लिए प्रावधान है? आपको बताना है कि इसका आंसर क्या होगा। इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 324 अनुच्छेद। अगला प्रश्न है, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत हिंदी को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है? तो हो जाएगा अनुच्छेद 343 का फर्स्ट, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत में बाहरी आक्रमण अथवा सशस्त्र विद्रोह के कारण भारत के राष्ट्रपति द्वारा राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसके अंतर्गत की गई है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी तीन सौ बावन। वित्तीय आपात जो लगता है वो अनुच्छेद 360 के माध्यम से। संविधान के किस अनुच्छेद में यह अंकित किया गया है कि इंडिया अर्थात भारत राज्यों का एक संघ है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद एक में। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, किस अनुच्छेद के तहत अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास हैं? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी 248। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, भारतीय संविधान के किन अनुच्छेदों में नागरिकता संबंधी प्रावधान है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए अनुच्छेद पाँच से ग्यारह। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के संविधान का निम्न में से कौन सा अनुच्छेद अस्पृश्यता का उन्मूलन करता है तथा किसी भी रूप में इसके आचरण का निषेध करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद सत्रह। नेक्स्ट प्रश्न अब हम देखेंगे भारतीय नागरिकता से संबंधित प्रश्न। मैं एक एक टॉपिक को कवर कर रहा हूँ, जितने भी प्रश्न जिस टॉपिक से बने मैं सभी को उठा के लाया हूँ। बस आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट है, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। पहला प्रश्न है, नागरिकता प्राप्त करने व खोने के विषय में विस्तार से चर्चा कहाँ पर की गई है? तो 1955 के नागरिकता कानून में, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। कितने वर्षों तक लगातार बाहर रहने पर नागरिकता समाप्त हो जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सात वर्ष, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत की नागरिकता निम्नलिखित में से किस प्रकार प्राप्त की जा सकती है? तो जन्म से, वंशानुक्रम से और देशीयकरण से, जो कि तीनों सही है, तो ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। पाकिस्तान में आकर भारत पाकिस्तान में आकर भारत में नागरिकता प्राप्त करने संबंधी प्रावधान का वर्णन निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद छः में। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान निम्नलिखित में से कौन सा नागरिकता प्रदान करता है? तो एकल नागरिकता, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। दोहरी नागरिकता अमेरिका, ये आपको याद रखना है, अमेरिका सरकार के द्वारा दोहरी नागरिकता मिलती है। किस अनुच्छेद के तहत संसद को नागरिकता के संबंध में कानून बनाने का अधिकार प्रदान किया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 11, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। भारत में एकल नागरिकता की अवधारणा अपनाई गई है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड से, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अब हम देखेंगे मूल अधिकार से संबंधित प्रश्न जो पेपर में छपे हैं। मौलिक अधिकारों का निलंबन कौन कर सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। राष्ट्रपति की उम्र अगर लड़ने के लिए चुनाव कितनी होनी चाहिए? तो 35 वर्ष होनी चाहिए। आपको ये भी पता होना चाहिए, राष्ट्रपति अगर किसी व्यक्ति को फांसी हो गई हो गई है तो राष्ट्रपति उसे क्या कर सकता है, अगर चाहे तो उस फांसी को माफ़ कर सकता है। ठीक है, ये पॉइंट आपको याद रखना है। भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है? आपको बताना है भारतीय संविधान में न्यायालय में कौन परिवर्तनीय है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नीति निदेशक सिद्धांत, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान के किस अनुच्छेदों में शोषण के विरुद्ध अधिकार वर्णित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 23 से 24। नेक्स्ट प्रश्न है, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अनुच्छेद 24। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस स्थिति में बंदी प्रत्यक्षीकरण याचिका जारी किया जाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोषपूर्ण पुलिस नजरबंदी, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नोक्त समादेशों में कौन सा समादेश किसी अवैध व्यक्ति से सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है? आपको बताना है सरकारी पद को बचाने के लिए जारी किया जाता है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अधिकार प्रेक्षा, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है। नेक्स्ट प्रश्न है, किसी कैदी को न्यायालय के समक्ष प्रस्तुत करवाने के लिए किस रिट की आवश्यकता होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्त ऑप्शन नंबर डी बंदी प्रत्यक्षीकरण, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, मौलिक अधिकारों में संशोधन करने में कौन सक्षम है? आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा संसद, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, मौलिक अधिकार संविधान के किस भाग में वर्णित है? तो करेक्ट आंसर हो जाएगा भाग थर्ड, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। स्वतंत्रता के अधिकार, स्वतंत्रता के अधिकार संविधान के किस अनुच्छेद में वर्णित है? आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 19 से 22, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार किस अनुच्छेद के द्वारा दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, अनुच्छेद 25 के द्वारा। निम्नलिखित मौलिक अधिकारों में से किसे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने संविधान के हृदय एवं आत्मा की संज्ञा दी है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार। नेक्स्ट प्रश्न है, संपत्ति के अधिकार को कब समाप्त किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1978 में संविधान के चौवालीसवें संशोधन द्वारा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, संविधान के अंतर्गत बंदी प्रत्यक्षीकरण समादेश जारी करने का अधिकार किसमें निहित है? तो इसका करेक्ट आंसर आपको बताना है। तो उच्च तथा उच्चतम न्यायालय दोनों में, तो यही इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। समानता का अधिकार भारतीय संविधान के किस पांच अनुच्छेदों में दिया गया है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 14 से 18, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। भारतीय संविधान के अंतर्गत मूल अधिकारों का संरक्षक कौन है? तो मूल अधिकारों का संरक्षक न्यायपालिका है, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, किस वाद ने संसद को मौलिक अधिकारों में संशोधन संशोधन का अधिकार दिया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा केशवानंद भारती बनाम केरल, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार संपत्ति का अधिकार क्या है? तो संपत्ति का अधिकार अब हो चुका है विधिक अधिकार, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, संपत्ति के अधिकार को मूल अधिकार की श्रेणी से हटाकर किस अनुच्छेद के अंतर्गत रखा गया? तो हो जाएगा अनुच्छेद 301 के का। मत देने का अधिकार क्या है? तो मत देने का अधिकार एक नागरिक का अधिकार है, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अब हम लोग पढ़ेंगे मूल कर्तव्य से संबंधित प्रश्न। पहला प्रश्न आपके सामने है, निम्नलिखित में से किस वर्ष संविधान में मूल कर्तव्यों को अंतःस्थापित किया गया? तो 1976 में, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है।
संविधान के किस भाग में मूल कर्तव्यों के अध्याय को जोड़ा गया? तो भाग चार में, भाग चार के का में, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, वर्तमान में संविधान में कुल कितने मूल कर्तव्यों का उल्लेख है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ग्यारह मूल कर्तव्यों का उल्लेख है। 1976 में बयालीसवें संशोधन द्वारा संविधान में नागरिक के लिए कितने मौलिक कर्तव्य निश्चित किए गए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दस, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला प्रश्न आपके सामने, मौलिक कर्तव्यों को निर्धारित किया गया तो बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया, ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों की सूची निम्नलिखित में से किस भाग के रूप में जोड़ी गई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भाग चार के रूप में, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। तो अब हम लोग देखेंगे राज्य के नीति निदेशक तत्व से संबंधित प्रश्न जो पेपर में छपे हैं। पहला प्रश्न आपके सामने है, मौलिक अधिकार एवं राज्य के नीति निदेशक तत्वों के विषय में कौन सा कथन सही है? उन दोनों में कोई अंतर नहीं है, गलत है, वह दोनों वाद योग्य है, गलत है, वह एक दूसरे के पूरक हैं, बिल्कुल सही, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। शराबबंदी संविधान के किस धारा में निर्देशित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा धारा सैंतालीस, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांतों के अनुसार किस आयु तक के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्यता शिक्षा देने की आशा की जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौदह वर्ष, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के अंतर्गत कल्याणकारी राज्य की अवधारणा निम्नलिखित में से किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद अड़तीस। नेक्स्ट प्रश्न है, समान न्याय और निःशुल्क विधि सहायता का प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उनतालीस ये, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। संविधान के किस अनुच्छेद में न्यायपालिका को कार्यपालिका से पृथक्करण का उल्लेख किया गया है? इसका आंसर आपको बताना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 50, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। मूलभूत संविधान में कौन सा भाग में राज्य लोक कल्याण की संकल्पना सम्मिलित की गई है? आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्य के नीति निदेशक तत्व में, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, समान कार्य के लिए समान वेतन भारत के संविधान में सुनिश्चित किया गया है। यह एक क्या है? राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत का अंग है, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता प्राप्त करने के लिए बात कही गई है, तो किसमें आपको बताना है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सिविल संहिता प्राप्त करने की जो बात की गई है अनुच्छेद चौवालीस में, जो कि ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्व कहाँ से ग्रहण किए गए हैं? तो आयरलैंड से, जो कि ऑप्शन आपके सामने बी में दिया गया है। अब हम लोग भारतीय संसद से संबंधित प्रश्न को कवर करेंगे जो पेपर में छपे हैं। पहला है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा असत्य है? तो राज्यसभा एक अस्थायी सदन है, ये गलत है क्योंकि अस्थायी होगा। लोकसभा में संसद एक लोकप्रिय सदन है। लोकसभा को संसद का प्रथम सदन कहा जाता है और राज्यसभा को संसद का द्वितीय सदन कहा जाता है। तीनों सही है, लेकिन ये पहला गलत है, तो ऑप्शन ये इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। संसद के दोनों सदनों का सत्रावसान कौन करता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष, जो कि ऑप्शन आपके सामने ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर आपको देना है, सदस्य के किन सदस्यों को गैर सरकारी सदस्य कहा जाता है? आपको बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कैबिनेट मंत्री के अलावा अन्य सभी सांसद को, जो कि ऑप्शन आपके सामने बी में दिया गया है। कौन सी प्रथा संसदीय प्रणाली को भारत की देन है? आपको बताना है। भारत की देन है तो हो जाएगा शून्यकाल, शून्यकाल जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। संसद के दो क्रमिक अधिवेशनों के बीच अधिकतम कितने समय अंतराल की अनुमति अनुमति है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा छः माह, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। संविधान लागू होने के बाद सर्वप्रथम त्रिशंकु संसद का गठन कब हुआ? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ नवासी, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अस्थायी सदन भारत में कब तक अस्तित्व में रहा? आपको बताना है। अस्थायी संसद, सॉरी दोस्त, अस्थायी संसद भारत में कब तक अस्तित्व में रहा? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सत्रह अप्रैल उन्नीस सौ बावन, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारत में पार्लियामेंट संसद का उद्घाटन कब हुआ? इसका आंसर आपको बताना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 1927 में, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। भारतीय संसद के दोनों सदनों में संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? किस संबंध में होती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा साधारण विधेयक के संबंध में, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। संसद के किस सदन को प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है? आपको बताना है, प्रतिनिधि सभा भी कहा जाता है तो लोकसभा को, जो कि ऑप्शन आपके सामने ए में दिया गया है।
नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, इसका उत्तर देना। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। स्वतंत्र भारत में संसदीय इतिहास में अभी तक कितनी बार संयुक्त बैठक बुलाई गई है? तो अब तक केवल तीन बार, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारतीय संसद में कितने अंग हैं आपको बताना, तो भारतीय संसद में तीन अंग हैं, जो कि ऑप्शन आपके सामने डी में दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, संसद की कार्रवाई सूची का प्रथम विषय क्या होता है? तो प्रश्नकाल, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। संसद के किसी सदस्य की सदस्यता तब समाप्त समझी जाती है यदि वह बिना सदन को सूचित किए अनुपस्थित रहता है, तो कितने दिन? साठ दिन, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारत के संविधान में कहा गया है कि भारत की संसद के तीन अंग होते हैं, इनमें से एक अंग है लोकसभा, दूसरा अंग है राज्यसभा, जबकि तीसरा अंग क्या है? तो तीसरा अंग है राष्ट्रपति, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अब हम देखेंगे लोकसभा से संबंधित प्रश्न। कौन सा राज्य सबसे अधिक प्रतिनिधि लोकसभा में भेजता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उत्तर प्रदेश, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, लोकसभा के निर्वाचन क्षेत्रों की सीमा निर्धारण पहली बार निम्नलिखित में से किस सन में किया गया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा उन्नीस सौ बहत्तर में, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। लोकसभा के कम से कम कितने सत्र बुलाए जा सकते हैं? तो वर्ष में कम से कम दो सत्र बुलाए जा सकते हैं, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। लोकसभा में अनुसूचित जाति एवं अनुसूचित जनजातियों के लिए सीटों के लिए आरक्षण संविधान के किस अनुच्छेद में उपबंधित है? इसका आंसर बताना है, तो इसका आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 330, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य लोकसभा में अनुसूचित जनजातियों के लिए सर्वाधिक प्रतिनिधि प्रतिनिधि निर्वाचित करता है? तो हो जाएगा एमपी मध्य प्रदेश, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। अगला प्रश्न है, देश का वह संसदीय निर्वाचन क्षेत्र कौन सा है जिसकी सीमाएँ नौ संसदीय निर्वाचन क्षेत्रों को स्पर्श करती हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा नागौर राजस्थान, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। प्रथम लोकसभा की पहली बैठक कब हुई, इसका आंसर आपको बताना। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तेरह मई उन्नीस सौ बावन, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। लोकसभा के एक निर्वाचन क्षेत्र में कम से कम, यहाँ क्या कहा गया है, कम से कम कितनी जनसंख्या प्रतिनिधित्व करती है? तो साढ़े सात लाख, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। लोकसभा के लिए प्रथम आम चुनाव कब हुआ था? तो प्रथम आम चुनाव उन्नीस सौ बावन में हुआ था, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है।
निम्नलिखित में से किसे लोकसभा का अभिरक्षक कहा जाता है? आपको बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष को, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? आपको बताना है इसका आंसर। लोकसभा का विघटन कौन कर सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। लोकसभा का नेता कौन होता है? आपको बताना है, तो लोकसभा का नेता होता है प्रधानमंत्री, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। लोकसभा का कार्यकाल पाँच वर्ष से अधिक किस अवस्था में बढ़ाया जा सकता है? तो जब राष्ट्रीय आपात लागू हो, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। लोकसभा में अधिकतम सदस्य संख्या कितनी हो सकती है? तो पाँच सौ बावन, जो कि ऑप्शन आपके सामने कहाँ पे दिया गया, ए में दिया गया है। शून्यकाल क्या है आपसे पूछा गया है, तो जब सदन में अति महत्वपूर्ण मामलों पर विचार होता है तो उसे शून्यकाल कहते हैं, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। संसद की चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी को न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो संसद का चुनाव लड़ने के लिए प्रत्याशी को 25 वर्ष की आयु होनी चाहिए, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अब हम लोग राज्यसभा से संबंधित प्रश्न देखेंगे। दोस्त, अगर मेहनत आपको दिख रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के कितने सदस्य को नामित किया जाता है आपको बताना है, तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बारह, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। भारतीय संसद के अपर हाउस को किस नाम से जाना जाता है? तो अपर हाउस को राज्यसभा के नाम से जाना जाता है, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। राज्यसभा में सीटों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा 250, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, राज्यसभा के सभापति को अनुपस्थिति में राज्यसभा का कार्य संचालन कौन करता है? तो उपसभापति, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। भारत, स्वतंत्र भारत में राज्यसभा का प्रथम सभापति कौन है? आपको इसका आंसर बताना है, तो हो जाएगा इसका correct answer doctor S Radhakrishnan, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। राज्यसभा का प्रथम महिला महासचिव कौन थी? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बी एस रमा देवी। नेक्स्ट प्रश्न है, राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अगला है, राज्यसभा के सदस्यों का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये छः वर्ष का। नेक्स्ट प्रश्न आपके सामने, राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो राज्यसभा राज्यसभा का सभापति उपराष्ट्रपति होता है, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है।
राज्यसभा द्वारा लोकसभा को धन विधेयक कितने समय में लौटा दिए जाना चाहिए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौदह दिन के अंदर, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। राज्यसभा के लिए राष्ट्रपति द्वारा कितने सदस्य नामित किए जाते हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा बारह, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा हिंदी साहित्यकार राज्यसभा का सदस्य था? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा रामधारी सिंह दिनकर, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। राज्यसभा के लिए प्रत्येक राज्य के प्रतिनिधि का निर्वाचन कौन करता है? आपको बताना है कौन करता है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा कि विधानसभा के निर्वाचित सदस्य, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। किसी, किस सदन में अध्यक्ष उस सदन का सदस्य नहीं होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्यसभा, क्योंकि उस सदन का अध्यक्ष वो नहीं होता है, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। अब हम देखेंगे लोकसभा अध्यक्ष से संबंधित प्रश्न। पहला प्रश्न है, कोई विधेयक धन विधेयक है या नहीं, इसका निर्णय कौन करता है? तो लोकसभा अध्यक्ष, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव कौन करता है, आपको बताना है। तो लोकसभा के सदस्य, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। लोकसभा के प्रथम उपाध्यक्ष कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनंत सैनम आयंगर, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, लोकसभा अध्यक्ष अपना त्यागपत्र किसको देता है? तो लोकसभा उपाध्यक्ष को देता है, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। प्रथम लोकसभा के स्पीकर कौन थे? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा जीबी मावलंकर, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। निम्नलिखित में से कौन प्रथम जनजातीय लोकसभा के अध्यक्ष थे? इसका आंसर आपको बताना है। तो पी ए संगमा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारत में लोकसभा अध्यक्ष पद की स्थिति निम्न में से किसके समान है? तो आपको बताना है। तो इंग्लैंड के हाउस ऑफ कॉमन्स के अध्यक्ष की तरह, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। निर्णायक मत देने का अधिकार किसे है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा लोकसभा अध्यक्ष को, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। अब हम प्रधानमंत्री से संबंधित प्रश्न देखेंगे जो पेपर में छप सकते हैं। मंत्रिमंडलीय की बैठक की अध्यक्षता कौन करता है? इसका आंसर आपको बताना है, तो हो जाएगा प्रधानमंत्री। नेक्स्ट प्रश्न है, संसदीय शासन प्रणाली में वास्तविक कार्यपालिका शक्ति किसके पास होती है? तो वास्तविक कार्यपालिका शक्ति प्रधानमंत्री के पास होती है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करता है या किस अनुच्छेद में वर्णित है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद 75, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है।
वह प्रधान प्रथम प्रधानमंत्री कौन थे जिन्होंने संसद सत्र में उपस्थित हुए बिना त्याग पत्र दे दिया? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा चौधरी चरण, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करता है? तो प्रधानमंत्री की नियुक्ति राष्ट्रपति करते हैं, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, योजना आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा प्रधानमंत्री, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। संसदीय तंत्र में वह व्यक्ति प्रधानमंत्री चुना जाता है जो निम्न का नेता होता है, आपको बताना है। तो निम्न सदन का अल, निम्न सदन का बहुमत दल, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है, बी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। किस दल ने दो वर्ष के समय में दो प्रधानमंत्री दिए? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारतीय जनता पार्टी, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। राष्ट्रपति से संबंधित प्रश्न जो पेपर में छप रहे हैं उसे हम लोग देखेंगे। पहला प्रश्न है, राष्ट्रपति का निर्वाचन किस प्रकार से होता है? तो आपको पता होना चाहिए अप्रत्यक्ष रूप से, जो कि ए में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रपति पद का निर्वाचन पद हेतु कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? तो समानुपातिक प्रतिनिधित्व एवं एकल संक्रमणीय, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, राष्ट्रपति निम्न में से किस सूची के विषय पर अध्यादेश जारी कर सकता है? तो संघ व समवर्ती सूची, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। राष्ट्रपति के चुनाव में विवाद होने पर किसकी सलाह ली जाती है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ये में दिया गया सर्वोच्च न्यायालय की। नेक्स्ट प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति के चुनाव में भाग नहीं ले सकता है? इसका आंसर आपको बताना है। तो विधान परिषद, जो कि ऑप्शन आपके सामने डी में दिया गया है। नेक्स्ट प्रश्न है, सदन में राष्ट्रपति के विरुद्ध महाभियोग प्रस्ताव पास करने के लिए कितने सदस्यों को समर्थन चाहिए? तो सदन के उपस्थित या सदन के कुल सदस्यों में से कम से कम दो बटा तीन सदस्य, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। राष्ट्रपति को निम्नलिखित में से कौन पद और गोपनीयता का शपथ दिलाता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा भारत के मुख्य न्यायाधीश, जो कि ऑप्शन सी में दिया गया है। राष्ट्रपति संविधान के किस अनुच्छेद के तहत भारत के मुख्य न्यायाधीश के शपथ समक्ष शपथ ग्रहण करता है? आपको बताना है इसका आंसर। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा अनुच्छेद साठ। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के राष्ट्रपति की मर्जी तक निम्नलिखित में से कौन अपने पद पर रह सकता है? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राज्यपाल, जो कि डी में दिया गया है। राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति की अनुपस्थिति में कौन कार्यभार ग्रहण करेगा? आपको इसका आंसर बताना है। तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा सर्वोच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश। भारत के प्रथम राष्ट्रपति कौन थे? तो भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे, जो कि डी में दिया गया है। किसी भी अभियुक्त को फांसी की सजा को बदलने या कम करने का अधिकार किसके पास है? तो राष्ट्रपति के पास, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है।
किसी विधि के प्रश्न पर सर्वोच्च न्यायालय से परामर्श लेने का अधिकार किसके पास है? तो इसका करेक्ट आंसर राष्ट्रपति के पास, जो कि ऑप्शन बी में दिया गया है। लोकसभा निम्नलिखित में से किसके द्वारा भंग की जा सकती है? तो ये प्रधानमंत्री के परामर्श से, प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति के द्वारा, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। भारतीय संविधान के अनुसार संघ की कार्यपालिका शक्तियां किसमें निहित होती हैं? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति में, जो कि ऑप्शन डी में दिया गया है। भारतीय संविधान के अनुसार देश के तीनों सेनाओं के अध्यक्ष सुप्रीम कमांडर का नियुक्ति कौन करता है, अगर आपसे पूछा जाए तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा राष्ट्रपति, जो कि ऑप्शन ए में दिया गया है। तो इसमें जितने मैंने टॉपिक लिए थे, जितने हर टॉपिक से इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट प्रश्न जो पेपर में छपे हैं, और इसे आपको देखना जरूर है, अपने मित्र तक शेयर करना है, आप जरूर कर देना। ये पार्ट वन वीडियो थी और पार्ट टू वीडियो आएगी जिसमें पूरा संविधान कंप्लीट कर लिया जाएगा। मैं आशा करता हूँ अगर आप यूपी पुलिस की तैयारी कर रहे हैं तो इसे देखने के बाद आपके अंदर के अंदर के संविधान का डर खत्म हो जाएगा और शेष छूटे हुए टॉपिक अगले वीडियो में आपको मिल जाएगी। यूपी पुलिस के सिलेबस में मैंने आपसे बताया सामान्य विज्ञान कंप्लीट है, भारतीय इतिहास कंप्लीट है, भारतीय संविधान आपका आज कंप्लीट हो रहा है, जो कि पार्ट वन वीडियो आ गया। पार्ट टू वीडियो जल्द आपको सामने मिल जाएगा। बस इसमें कम से कम सौ लाइक हो जाना चाहिए दोस्त, जैसे सौ लाइक होगा दूसरा वीडियो आपके समझ आ जाएगा। मिलूंगा एक दूसरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे।